KOL यानी कि Sunriser Hyderabad versus Kolkata Knight Rider. Dream eleven IPL का ये जो है थर्ड टी ट्वेंटी मैच होने वाला है, काफ़ी इंटरेस्टिंग मैच होगा। इस वीडियो में जो है आपको सनराइजर हैदराबाद की क्या प्लेइंग इलेवन रहने वाली है, साथ ही साथ जो है कोलकाता नाइट राइडर की क्या प्लेइंग इलेवन रहेगी, दोनों ही टीम के हेड टू हेड के स्टेट्स और जो है पिच का एनालिसिस करेंगे। काफ़ी डीपली तरीके से जो है एक एक चीज़ आपको समझाई गई है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तो आपको बहुत सारी चीज़ देखने को मिलेंगी, जैसे कि टी ट्वेंटी के स्टेट्स के साथ साथ यहाँ पर जो है प्लेयर्स बैटल और भी जो है बहुत सारी इंफॉर्मेशन है। एक हज़ार रुपये का जो है गिव है इस वीडियो में, तो वीडियो को यार लास्ट तक देखना और वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। चलिए यहाँ पे हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं SRH versus KKR third T twenty match India T twenty का, और ये मैच कल खेला जाएगा MA Chidambaram Stadium Chennai के ग्राउंड पे, जहां पे फर्स्ट मैच हुआ था M I versus B L R का। वहीं पे अगर मैं टाइमिंग की बात करूं, शाम को सात बज के तीस मिनट पे ये मैच खेला जाएगा। चिन्ना स्वामी स्टेडियम जो है आप इसको बोल सकते हो, सॉरी चेपक स्टेडियम जो है आप इसको बोल सकते हो, चेपक जो है बहुत सारे लोग चेपक के भी नाम से जानते हैं, MA Chidambaram Stadium Chennai के ग्राउंड पे। Pitch Report की बात करें तो देखो जो चेपक का यहाँ पे ग्राउंड है ना, वो थोड़ा सा लो स्कोरिंग ग्राउंड जो है यहाँ पे माना जाता है। जैसे कि कल वाले मैच अगर देखा जाए मुंबई इंडियंस का जो खेला गया था, तो उस मैच में क्या हुआ था कि यहाँ पर जो है स्कोर काफ़ी कम बना था, स्कोर कम बना था एक्चुअली जो है यहाँ पे पहले जो है मुंबई इंडियंस ने बैटिंग करी और जो है बैटिंग करते हुए उन्होंने 160 रन का स्कोर किया। उसके जवाब में जो है आरसीबी की टीम के भी जो है काफ़ी अच्छे विकेट्स गिरे, लेकिन उन्होंने जो है चेस कर लिया। आप जो है 170 रन 180 रन इतना एवरेज स्कोर जो है मान के चल सकते हो। देखा जाए दोनों ही टीम में तो काफ़ी अच्छी जो है तगड़ी पावर हिटिंग जो है बैटिंग है। सो थोड़ा सा मैं मान के चल रहा हूँ कि ज़्यादा स्कोर जो है बनेगा पहले वाले मैच के हिसाब से। यहाँ पे जो है टॉस प्रेडिक्शन की अगर हम बात करें तो जो भी टीम यहाँ पे टॉस वन करेगी ना, डेफिनेटली पहले जो है बॉलिंग लेना पसंद करेगी और जो है चेसिंग करना पसंद करेगी। इस ग्राउंड के बारे में अगर हम बात करें तो अभी तक टोटल जो है 58 मैचेस हुए हैं, जहाँ पे एवरेज स्कोर 137 का है। फर्स्ट इनिंग का स्कोर जो है 150 है और सेकंड इनिंग का स्कोर 149 के करीब है। हाईएस्ट रन जो है यहाँ पे 246 रन बने हैं। लोवेस्ट यहाँ पे रन की अगर बात करें तो 70 रन बना है। अगर हम बात करें इस ग्राउंड पे Chennai के, तो देखो अभी तक टोटल जो है ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो टोटल 83 मैचेस हुए हैं, जिसमें बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने सैंतालीस बार, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने जो है चौंतीस बार विन किया है। अगर हम बात करें लास्ट के तीन मैचेस इस ग्राउंड पे, तो नौ अप्रैल को एक मैच खेला गया था दो हज़ार इक्कीस को, जो कि अभी परसों खेला गया था, यानी कि मतलब कल हो जाएगा। और ये जो है मुंबई इंडियंस ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ उनसठ रन मारे, उसके जवाब में आरसीबी की टीम ने जो है ये मैच चेस करके दो विकेट से विन कर लिया था। पेसर्स को अगर आप ध्यान से देखोगे तो ग्यारह विकेट मिले थे, जबकि स्पिनर को जो है दो विकेट मिले थे। इस मैच में जो है एबीडी ने अड़तालीस रन किया, जबकि क्रिसलिन ने जो है उनचास रन का स्कोर किया था। उसके पहले अगर हम बात करें तो आईपीएल में 2019 में जो है यहाँ पे दो मैचेस खेले गए थे, उसका भी स्कोर कार्ड यहाँ पे लिखा हुआ है। थोड़ा सा जो है लो स्कोर यहाँ पे रहा था।
अब वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना। जो लोग भी वीडियो को लाइक और कमेंट करते हैं भाई उनको बहुत बहुत धन्यवाद है। तो वीडियो को लाइक और कमेंट यार जरूर से करना। Head 2 Head के स्टेट्स की अगर हम बात करें तो टोटल जो है SRH vs KKR के बीच में 19 मैचेस हुए हैं, जहां पे एसआरएच ने 7 बार जबकि केकेआर ने जो है 12 बार विन किया है। अच्छा, मेरी जो फेवरेट टीम यहाँ पे कौन सी रहने वाली है, तो मेरी जो फेवरेट टीम इस बार रहेगी वो रहेगी केकेआर की टीम। हालांकि अगर मैं बात करूं कि एसआरएच की टीम भी जो है काफ़ी स्ट्रांग है, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है, लेकिन मेरी जो फेवरेट टीम रहने वाली है वो केकेआर की रहने वाली है। थोड़ा सा मैं अपनी टीम जब बनाऊंगा तो केकेआर को जो है फेवर में करके बनाऊंगा, आप इस चीज़ का जो है ध्यान रखिएगा। बाकी अगर मैं बात करूं तो टॉस जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। जो भी टीम यहाँ पे टॉस वन करेगी डेफिनेटली जो है उसके जीतने का हाई चांसेस रहेंगे, जो भी टीम यहाँ पे बॉलिंग भी करेगी तो। अब आपको जो है क्या करना है कि भाई टेलीग्राम चैनल की लिंक यार वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप टेलीग्राम चैनल पे आ जाइएगा। टेलीग्राम पर आपको जो है टॉस की इंफॉर्मेशन, Playing xi और जो है Dream11 की टीम्स वहां पे देखने को मिलेगी। लास्ट अगर हम तीन मैचेस की बात करें Head 2 Head की, जो कि सनराइजर हैदराबाद और कोलकाता नाइट राइडर के बीच में खेला गया था, तो IPL 2020 में यहाँ पे देखोगे तो दो मैचेस खेले गए थे, जिसमें जो है दोनों ही मैच में जो है यहाँ पे एक मैच में केकेआर ने, सॉरी दोनों ही मैच में जो है केकेआर ने विन किया, एक मैच जो है सुपर ओवर में विन किया था। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो है काफ़ी अच्छा मैच जो है देखने को मिला था और दोनों ही तरफ से जो है अच्छी खासी जो है बैटिंग बॉलिंग दोनों की गई थी, इसलिए जो है ये एवरेज स्कोर आपको देखने को मिल रहा है। दोनों टीम यार मैं बोलूँगा कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही अच्छी टीम्स हैं और जो है काफ़ी अच्छा जो है स्कोर भी कर सकती हैं। 180 रन या फिर 190 रन, इवन 200 रन भी आपको देखने को मिल सकते हैं। इतनी अच्छी बैटिंग लाइनअप है। अभी आपको जब Playing xi दिखाऊंगा तो फिर आपको कंफर्म हो जाएगा। उसके पहले 2019 में जो मैच हुआ था उसमें एसआरएच ने विन किया था और इस मैच में जो है गाइज अगर आप देखोगे जॉनी बेयरस्टो ने 80 रन की पारी खेली थी। Head 2 Head की रिकॉर्ड अगर बात करें, Head 2 Head players record की, ठीक है, तो Head 2 Head में यहाँ पे आपको बता देते हैं डेविड वार्नर ने केकेआर के अगेंस्ट में 23 मैचेस खेले हैं, जिसमें 912 रन किया है और 146 का स्ट्राइक रेट है। बहुत लाजवाब स्ट्राइक रेट है और डेविड वार्नर को आप जानते ही हो, जब भी चलते हैं छप्पर फाड़ के चलते हैं। सेम जॉनी बेयरस्टो का है, चार मैच में 160 रन किया है, एक की स्ट्राइक रेट है। मनीष पांडे की बात करें, लास्ट सीजन में भाई बिल्कुल ही कमाल मचा दिया था, ग्यारह मैचेस में जो है एक सौ पंचानवे रन और केन विलियमसन आठ मैचों में जो है एक सौ संतानवे रन। टी नटराजन ने दो मैचेस खेले हैं केकेआर के अगेंस्ट में और तीन विकेट लिया है, जबकि भुवनेश्वर कुमार ने 21 मैचेस खेले हैं और 27 विकेट लिया हुआ है। राशिद खान ने 10 मैचेस खेले हैं और 9 विकेट लिया हुआ है। अगर हम बात करें केकेआर के प्लेयर्स की तो आंद्रे रसेल ने 9 मैचेस खेले हैं, 111 रन बनाया है, लेकिन एक सौ बावन की जो है स्ट्राइक रेट से बनाया है। काफ़ी अच्छा स्ट्राइक रेट है, लेकिन जो है थोड़े ज़्यादा रन नहीं है, कम रन है मेरे हिसाब से अगर देखा जाए तो। दिनेश कार्तिक की बात करें तो एवरेज जो है इनका परफॉर्मेंस रहता है किसी भी टीम के अगेंस्ट में, अट्ठारह मैचेस खेले हैं, दो सौ उनसठ रन किया है। इयोन मॉर्गन की बात करें, छः मैचेस खेले हैं, एक सौ इकहत्तर रन बनाया है, एक सौ की स्ट्राइक रेट है। अगर आप स्ट्राइक रेट देखोगे काफ़ी लाजवाब है। पैट कमिंस ने जो है तीन मैचेस खेले हैं और दो विकेट लिया हुआ है। प्लेयर्स बैटल की अगर हम बात करें, यहाँ पे प्लेयर्स बैटल समझना काफ़ी जरूरी है। पैट कमिंस ने डेविड वार्नर को चौदह बॉलें करी हैं और चौदह रन दिया है, कोई भी विकेट नहीं मिला है। शिवम मवी ने डेविड वार्नर को चार बॉल करके सात रन दिए हैं, कोई भी विकेट नहीं मिला है। पैट कमिंस ने जॉनी बेरिस्टो को एक बार आउट किया है, जबकि वरुण चक्रवर्ती ने नीतीश राणा को एक बार आउट किया है। पांच बॉलें करी हैं जिसमें एक भी रन नहीं दिया है। आंद्रे रसेल ने मनीष पांडे को ग्यारह बॉल करके पंद्रह रन दिया है, जबकि एक बार विकेट लिया है। भुवनेश्वर कुमार ने शुभम गिल को जो है इक्कीस बॉल करके बाईस रन दिया है, जबकि एक बार विकेट लिया हुआ है। भुवनेश्वर कुमार ने रसेल को अगर हम बात करें तो तेरह बॉल करके पैंतीस रन देके एक बार आउट किया है। टी नटराजन ने रसेल को जो है तीन बॉल करके दो रन देके एक बार आउट किया हुआ है। राशिद खान ने दिनेश कार्तिक को दो बार आउट किया हुआ है, जबकि राशिद खान ने इयोन मॉर्गन को उनतालीस बॉलों में बयालीस रन देके एक बार आउट किया हुआ है। तो ये प्लेयर्स बैटल था। प्लेयर्स बैटल से जो है आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी कि कौन सा प्लेयर जो है किस प्लेयर को आउट कर सकता है। दोनों ही टीम की स्क्वाड डिटेल भी यहाँ पे लिखी हुई है, एसआरएच की और केकेआर की, तो इसको भी अगर आप पढ़ना चाहो तो वीडियो को थोड़ी देर के लिए आप पॉज करके पढ़ सकते हो। अब यहाँ पे हम दोनों ही टीम की प्लेइंग इलेवन देखेंगे, उसके बाद जो है गिवे का क्वेश्चन देखेंगे। तो सबसे पहले एसआरएच की प्लेइंग इलेवन देखते हैं। David Warner left handed batsman, सोलह मैच लास्ट सीजन खेले थे, पाँच सौ अड़तालीस रन और जो है उनतालीस का एवरेज था। जॉनी बेरिस्टो ग्यारह मैचेस खेले थे, तीन सौ पैंतालीस रन, इकतीस का एवरेज था। Manish Pandey right handed batsman, सोलह मैचेस खेले थे, चार सौ बत्तीस रन किए थे, बत्तीस का एवरेज था। Kane Williamson right handed batsman, बारह मैचेस खेले थे, तीन सौ सत्रह रन मारे थे और पैंतालीस का एवरेज था। रिद्धिमान साहा की बात करें, सिर्फ चार मैचेस खेले थे लेकिन दो सौ चौदह रन किया था और इकहत्तर का एवरेज था। भाई अगर आप देखोगे रिद्धिमान साहा काफ़ी कमाल का एवरेज था और I think किसी मैच में जो है ओपन वगैरह भी किया था। विजय शंकर की बात करें, ज़्यादा मैचेस नहीं खेलते, सात मैचेस खेले थे, लेकिन ये बंदा बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कमाल ढा सकता है। अंकित शर्मा की अगर हम बात करें तो लेफ्ट हैंडेड जो है बैट्समैन है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स जो है बॉलर हैं, काफ़ी अच्छे जो है चॉइस रहने वाली हैं। राशिद खान की बात करें तो बहुत बढ़िया चॉइस रहने वाली है। उसके बाद इनका भी स्टेट्स आप देख सकते हो, सोलह मैचेस में जो है बीस विकेट लिया था। भुवनेश्वर कुमार ने चार मैच खेले थे, तीन विकेट लिए थे, लास्ट जो है सीजन में इंजर्ड हो गए थे। संदीप शर्मा ने तेरह मैचेस में जो है चौदह विकेट लिया था और I think एक मैच में जो है चार विकेट लेकर गए थे, काफ़ी बढ़िया जो है चॉइस रही थी। उसके बाद जो है अक्सर इनकी पिटाई हो जाती है। टी नटराजन बढ़िया चॉइस रहने वाली है, सोलह मैच में जो है सोलह विकेट लिया हुआ है। प्लेइंग इलेवन फिर से रिपीट कर दे रहा हूं, डेविड वार्नर के साथ में जॉनी बेयरस्टो ओपन करेंगे, वन डाउन पे मनीष पांडे हैं, उसके बाद केन विलियमसन, रिद्धिमान साहा, विजय शंकर, ए शर्मा है, उसके बाद जो है राशिद खान है, भुवनेश्वर कुमार है, संदीप शर्मा है और टी नटराजन है। ये प्लेइंग इलेवन एसआरएच की रहने वाली है। प्लेयर्स के रोल के साथ साथ यहाँ पर जो है प्लेयर्स के लास्ट लास्ट सीजन का जो है स्कोर कार्ड भी लिखा हुआ है, जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। अब केकेआर की प्लेइंग इलेवन देखते हैं। केकेआर की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो शुभम गिल के साथ में सुनील नारायण ओपन कर सकते हैं, उसके बाद वन डाउन पे नीतीश राणा है, फिर इयोन मॉर्गन है, उसके बाद Dinesh Karthik, Rahul Tripathi, Andre Russell, Pat Cummins, Varun Chakravarthy, Shivam Mavi और प्रसिद्ध कृष्णा। ये केकेआर की प्लेइंग इलेवन है। एक चीज का आप ध्यान रखिएगा, अगर जो है राहुल त्रिपाठी ओपन करते हैं, लास्ट सीजन में जो है I think एक दो मैचेस में ओपन किया था और बहुत ही बढ़िया चॉइस रहने वाली है। केकेआर की टीम जो है इनको ओपन नहीं कराती है, ये जो है सबसे बड़ी मिस्टेक है इनकी।
इनको जो है ओपन के लिए ज़रूर से जाना चाहिए। अगर हम बात करें यहाँ पर तो प्लेयर्स का रोल भी यहाँ पे लिखा हुआ है। इयोन मॉर्गन और जो है नीतीश राणा दोनों लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, काफ़ी तगड़ा इनका रिकॉर्ड भी है। अगर आप देखोगे चौदह मैचेस खेले थे, 440 रन किया था और 33 की एवरेज से किया था शुभम गिल ने। 10 मैचेस सुनील नारायण ने खेले थे 121 रन किए थे, पाँच विकेट भी लिए थे। नीतीश राणा ने 14 मैचेस खेले थे, तीन सौ बावन रन किया था, एवरेज जो है 25 का था। इयोन मॉर्गन ने 14 मैचेस खेले थे, 418 रन, इकतालीस का एवरेज था। जबकि अगर बात करें यहाँ पर तो वरुण चक्रवर्ती ने तेरह मैच जो है खेल के सत्रह विकेट लिए थे, शिवम ममी ने आठ मैच में नौ विकेट लिए थे, प्रसिद्ध कृष्णा ने छह मैच में जो है चार विकेट लिए थे, पैट कमिंस ने चौदह मैचेस खेले थे, एक सौ छियालीस रन मारा था और जो है बारह विकेट लिए थे। पैट कमिंस ने जो है ज़्यादा बॉलिंग तो अच्छी नहीं करी थी, लेकिन बैटिंग जो है काफ़ी अच्छी करी थी। I think एक मैच में जो है इन्होंने फिफ्टी प्लस का स्कोर भी किया था लास्ट सीजन में। अगर हम बात करें यहाँ पर टॉप फैंटेसी पिक्स कौन कौन सी रहने वाली है तो David Warner, Jonny Bairstow, Rashid Khan, Shubman Gill और आंद्रे रसेल, ये जो है टॉप पिक्स रहेंगे। ऑलमोस्ट जो है सभी के टीम्स में आपको देखने को मिल जाएंगे। अब गाइस गिववे का क्वेश्चन पूछ लेते हैं। देखो दो सौ रुपये जो है पेटीएम कैश या फिर जो है फोन पे आप हमसे ले सकते हो। आपको बस आंसर देना है ये कि हैशटैग यूज कर लेना है एसआरएच वर्सेज जो है आपको के के आर टाइप कर देना है और उसके बाद जो है आपको बताना है कि कौन सा प्लेयर जो है सबसे ज़्यादा रन मारेगा, कौन सा प्लेयर जो है सबसे ज़्यादा विकेट लेगा और कौन सा प्लेयर जो है सबसे ज़्यादा कैच लेगा। ठीक है, ये चीज़ अगर आप बताते हो तो आपको जो है दो दो सौ रुपीज़ यहाँ पे पेटीएम कैश मिल जाएगा। तो ये चीज़ जो है आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि कौन सा प्लेयर सबसे ज़्यादा रन मारेगा, कौन सा प्लेयर जो है सबसे ज़्यादा विकेट लेगा और कौन सा प्लेयर जो है सबसे ज़्यादा कैच लेगा। ये चीज़ें आपको लिखनी है कमेंट बॉक्स में। S S R H versus K K R जो है ये आप हैशटैग जरूर से यूज कर लीजिएगा। दो सौ रुपीज़ आप जो है मतलब सिर्फ पांच बंदे जो लोग का आंसर सही होगा पांच लोगों का, ठीक है, तो उनको जो है यहाँ पे दो दो सौ रुपीज़ पेटीएम कैश मिल जाएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो भाई वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लो और हाँ टेलीग्राम चैनल की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है तो उसको जरूर से चेकआउट करिएगा। अब हम बात करते हैं India की second largest application my team eleven के बारे में। My team eleven बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है। यहाँ पर आपको मैं बता दूं गोल्डन टिकट्स चल रहे हैं, यानी कि सुपर जो है डिस्काउंट चल रहा है। आप जो है गोल्डन टिकट अगर परचेज नहीं किए हो तो भाई बहुत कुछ मिस कर रहे हो, जल्दी से इसको परचेज कर लो, आपको जो है यहाँ पे पाँच छः सौ रुपीज़ का प्रॉफिट हो जाएगा। और यहाँ पे ग्रैंड लीग अगर आप देखोगे तो भाई पंद्रह करोड़ वन पॉइंट फाइव करोड़ वाली यहाँ पे ग्रैंड लीग है, फोर्टी नाइन रुपीज़ वाली, जिसमें जो है चार लाख जो है कुछ लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं और काफ़ी अच्छी जो है इसमें आप रैंक ला के लीडर बोर्ड में पार्टिसिपेट कर सकते हो। दस दस मैचेस का जो है सेट है, इसमें जो है आप डेफिनेटली पार्टिसिपेट करो। मैं अपनी जो है यहाँ पे पंद्रह टीम के साथ में पार्टिसिपेट करता हूँ। पिछले वाले मैच में ग्यारह मैच के साथ किया, आज वाले मैच में जो है पंद्रह मैचेस के साथ में किया है और जो है अ, मतलब ऑलमोस्ट जो है सभी मैचेस में मैं पंद्रह टीम के साथ में यहाँ पे पार्टिसिपेट करने वाला हूँ। अगर हम बात करें यहाँ पर जो है कॉन्टेस्ट भी काफ़ी अच्छे हैं और अगर आप देखोगे तो बोनस भी काफ़ी अच्छा खासा जो है यूज होता है। बोनस से याद आया, जैसे ही आप रेफर रेफर कोड जो है रॉयल ब्रो डालोगे, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, रेफर कोड आपको डालना है royal bro, royal bro refer code डालोगे आपको जो है सौ रुपीज़ साइन अप बोनस भी मिलेगा। सो बहुत बढ़िया बात है और इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए। वीरेंद्र सहवाग इसके जो है ब्रांड एम्बेसडर है, India की सेकंड लार्जेस्ट जो है एप्लीकेशन है, बहुत ही अच्छी जो है एप्लीकेशन है। विड्रॉ आपको जो है यहाँ पे काफ़ी टाइम टू टाइम मिल जाएगा, पॉइंट सिस्टम काफ़ी अच्छा है, हर एक चीज़ अगर आप कंपेयर करोगे अदर फैंटेसी जो है साइट से तो आपको यहाँ पे अच्छी मिलेगी। अगर आप बात करें तो जो आपको Dream11 पे मैं टीम दिखाने वाला हूँ वही सेम टीम जो है आप माई टीम इलेवन पे लगा सकते हो। तो Dream11 पे अपनी अब टीम देख लेते हैं। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में अगर मैं बात करूं तो देखो विकेट कीपर सेक्शन में आपको ऑप्शंस मिलती है जॉनी बेयरस्टो की और दिनेश कार्तिक की। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं रिद्धिमान साहा के खेलने के थोड़े बहुत जो है चांसेस हैं, लेकिन जो है ये ग्रैंड लीग में आप इनको ट्राई करिएगा। बाकी टीम सेफर्ट शायद से न खेलें, एक्स एस जैक्सन न खेलें और जो है एस गोस्वामी भी न खेलें। यहाँ पे सबसे बेस्ट चॉइस जॉनी बेयरस्टो के साथ में जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन में बात करें तो डेविड वार्नर यार दस क्रेडिट है, लेकिन जो है दस से भी ज़्यादा है, लेकिन डेफिनेटली जो है इनको अपनी टीम में लेना चाहिए। और ग्रैंड लीग की जो है कम से कम मैं तीन टीम में जो है इनको कैप्टन भी करने वाला हूं। उसके बाद इयोन मॉर्गन मेरी चॉइस रहेगी, यहाँ पर जो है मनीष पांडे मेरी चॉइस रहेगी और उसके बाद जो है शुभम गिल को मैं अपनी टीम में लूंगा, नीतीश राणा को अपनी टीम में लूंगा। मैं एक जो है ऐसी टीम जो है ये बना रहा हूँ जिसमें जो है ज़्यादा ज़्यादा मैं बैट्समैन अपनी टीम में रखूंगा, इसलिए जो है यहाँ पे पाँच मैंने बैट्समैन रखे हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में बात करें यहाँ पर तो आंद्रे रसेल डेफिनेटली आपकी टीम में होने चाहिए। उसके बाद जो है सुनील नारायण आपकी टीम में होने चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करें तो आप जो है यहाँ पे जो है विजय शंकर को अपनी टीम में ले सकते हो, अगर खेलते हैं तो अच्छी चॉइस है। और जो है आप इनको ग्रैंड लीग की टीम में यार जरूर से ट्राई कर लेना एज अ वीसी, क्या पता अगर चल जाए तो भाई कुछ अच्छा कर सकते हैं, अदरवाइज जो है इग्नोर करके जा सकते हो। बाकी जो है यहाँ पे प्लेयर्स के खेलने के कम चांसेस रहेंगे, देख लीजिएगा। जो टॉस की इन्फॉर्मेशन और Playing xi तो आपको टॉस के बाद जो है टेलीग्राम चैनल पर सारी इन्फॉर्मेशन मिली जाएगी। बॉलिंग सेक्शन में बात करें यहाँ पर तो भाई क्रेडिट का बहुत बड़ा लोचा आने वाला है। अगर आप राशिद खान को ले रहे हो तो भाई क्रेडिट फिर आपका गया, ठीक है। सो यहाँ पे क्रेडिट मैनेज करने के लिए मैंने जो है यहाँ पे अगर आप देखोगे जो है टी नटराजन को लिया है, वरुण चक्रवर्ती को अपनी टीम में लिया है। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो 8.5 क्रेडिट मेरे पास अवेलेबल है। अब 8.5 क्रेडिट में जो भी प्लेयर यहाँ पे आ पाएगा वो मेरी टीम में आ जाएगा, जो भी प्लेयर खेलता है, जैसे कि प्रसिद्ध कृष्णा, संदीप शर्मा, या फिर अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो वरुण चक्रवर्ती को ड्रॉप करके जो है पैट कमिंस को ले लेते हैं। उसके बाद जो है एट क्रेडिट में शहबाज नदीम खेलते हैं तो उनको अपनी टीम में ले लेंगे, संदीप वारियर खेलते हैं तो उनको अपनी टीम में ले लेंगे, खलील अहमद तो शायद खेलने के कम चांसेस है, शिवम मवी खेलेंगे तो शिवम मवी को यार मैं ले लूंगा, शिवम मवी अच्छी चॉइस है और ये जब भी चलते हैं तो भाई दो विकेट्स लेके जाते हैं। शिवम मवी को फिलहाल के लिए मैंने ले लिया हुआ है। कैप्टन आपको कुछ नहीं सोचना है, डेविड वार्नर को कैप्टन और जॉनी बेयरस्टो को वाइस कैप्टन आप कर देना। हालांकि अगर मैं बात करूं तो आपको हमारी जो फाइनल टीम होगी वो यार टेलीग्राम के चैनल पर मिलेगी। टेलीग्राम चैनल आपको मैं दिखा देता हूं, टेलीग्राम चैनल काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, एक बार पहले टीम का फाइनल प्रीव्यू देखते हैं। जॉनी बेयरस्टो है मेरी टीम में, डेविड वार्नर है, इयोन मॉर्गन है, मनीष पांडे है, नीतीश राणा है, शुभम गिल है, सुनील नारायण है, आंद्रे रसेल है, पैट कमिंस है और शिवम अभी है, टी नटराजन है। ये तो एक जो है मतलब ऐसी टीम हो गई जो कि मेरी फेवरेट है। बाकी अगर सेफ टीम की बात करूं, सेफ टीम में आपको कैसे जाना है, सेलेक्टेड बाई में आ जाना, ठीक है, और यहाँ से जो है इयोन मॉर्गन को आप रिमूव करके जो है केन विलियमसन को अपनी टीम में ले लीजिएगा। उसके बाद जो है आपके पास अच्छा खासा जो है यहाँ पे क्रेडिट भी मैनेज हो जाएगा। शिवम मवी को ड्रॉप करके आप जो है जो भी प्लेयर यहाँ पे खेले एट पॉइंट फाइव क्रेडिट में, तो उसको आप अपनी टीम में जो है ले सकते हो। ये अगर आप देखोगे तो ऐसी कुछ आपकी टीम बन के रेडी होगी, जहां पे कैप्टन वाइस कैप्टन डेफिनेटली जो है आंद्रे रसेल को कैप्टन और जो है जॉनी बेयरस्टो को वाइस कैप्टन, या फिर जो है यहाँ पे डेविड वार्नर को वाइस कैप्टन। तो ये एक जो है सेफ टीम बन के रेडी होगी। हालांकि अगर मैं बात करूं, ये टीम भी जो है काफ़ी अच्छी लग रही है और इस टीम के साथ में भी जो है आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। ग्रैंड लीग की जो है कल आपको सुबह में मॉर्निंग में छः जो है टीम वाली वीडियो मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। छः ग्रैंड लीग की टीम वाली वीडियो जो है आपको इसी चैनल पे कल सुबह जो है लगभग दस बजे के आसपास जो है आपको वीडियो मिलेगी। टेलीग्राम चैनल देख लेते हैं भाई, ये टेलीग्राम का चैनल है। यहाँ पे आपको जो है टॉस और जो है प्लेइंग इलेवन, साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ तो कोई न्यूज़ वगैरह आती है वो, और जो है हमारी Dream11 की टीम, आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहीं पे मिलेगी। डिस्क्रिप्शन में जो है आपको लिंक मिल जाएगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जरूर से चेकआउट कर लीजिएगा। गिवअवे में पार्टिसिपेट नहीं किया है तो यार गिवअवे में पार्टिसिपेट कर लीजिए। SRH vs KKR आपको हैशटैग यूज करना है। उसके बाद जो है कौन सा प्लेयर सबसे ज़्यादा जो है रन मारेगा, कौन सा प्लेयर जो है सबसे ज़्यादा विकेट लेगा और कौन सा प्लेयर जो है सबसे ज़्यादा कैच लेगा। दो सौ रुपीज़ पेटीएम या फिर जो है फ़ोन पे, आप गूगल पे जैसे भी चाहो वैसे ले सकते हो। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, नहीं पसंद आया हो तो डिसलाइक करिए और चैनल को जो है सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। चैनल को ऐसे ही देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलता हूँ आपको अगली वीडियो।